लोकमत मीडिया ने 24 अक्तूबर 2021 को राश्टिया अंतर धर्मिया सम्मेलन का नागपुर में आयोजन किया है मध्य भारत में ये अपने धंग का पहला कारेक्रम होगा सम्मेलन 24 अक्तूबर को सुभा साड़े नौ बजे सूरेजबट आडिटोरियम में हो रहा है जिसकी जानकारी लोकमत समोधवारा प्रेस क्लब में आयजित पत्रपरिशद के दोरान दी गई पत्रपरिशद के दोरान बताया गया कि सम्मेलन का विशे होगा सामप्रदाइक सोहादर के लिए वैश्विक चुनौतिया और भारत की भूमिका लोकमत के नाकपुर संसकरण के स्वर्णा जैनती मोहत्सव के तहत ये अनूठा आयजन किया जा रहा है केंद्रिय अभुतल परिवहन वराजमार्ग मंत्री श्री नितिन गड़करी सम्मेलन के मुख्य अतिती होंगे जबकि महाराष्ट विधान सभा में विपक्ष के नेता श्री देविंद्र फड्नविस एवं नाकपुर के महापुर श्री दयाशंकर तिवारी विशिष्ट अतिती के रूप में उपस्तित रहेंगे इस समयलन में art of living बैंगलूर के संस्थापक पुझे गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी हरिद्वार के संस्थापक पुझे स्वामी बाबा राम देव जी अहिंसा विश्व भारती दिली के संस्थापक पुझे आचारिय लोकेश मुनी दरगा अजमेर शरीफ, अजमेर के गद्धी नशिन, पुझ्य हाजी सयद सल्मान चिष्टी जी, जीवन विद्या मिशन, मुंबई के संस्थापक पुझ्य प्रल्हात वामन रौपै जी, मुंबई के आर्च बीशप पुझ्य कार्डिनल ओस्वाल्ट ग्रेसियस जी, महाबो अज देख रहे हैं कि दुनिया के कई हिस्सों में धर्म के नाम पर लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, उन्हें पर अत्याचार हो रहे हैं, और यहां तक की निर्दोशों की हत्या भी की जा रही है, जब ऐसी दुरभाग्य पुरुना तथा निंदन ये घटनाय जादा महत्व पुरुना हो जाती हैं, क्योंकि हमारे देश में सदियों से सभी धर्मों एवं पंथों के लोग सवहाद्र के साथ रहते हैं, हमारी वैदिक संस्कृती ने हमें वसुध्य कुटुम्ब कम का मंत्र सिखाया है, जिसका अर्थ होता है कि पृत्वी पर रहने व सामप्रदाइक सौहाद्र का संदेश फैला है, अंतरराश्टिय महत्व के विशे पर सम्मेलन के आयोजन का उद्देशा ही यही है, मौजुदा हालात में भारत की भूमी का क्या है और दुनिया में धार्मिक सद्भाव तथा शांती को बढ़ावा देने के लिए ये धर्म निरिपेक्ष देश क्या योगदान दे सकता है? इन सवालों का जवाब ढूनने के लिए लोकमत मीडिया ने इस आयोजन में धार्मिक नेताओ एवं धर्मचारियों को आमंतरित किया है। लोकपत के स्वर्ण जैन्ती के आउसर पर हमने 24 अक्तोबर 2021 को नैशनल इंटरिलिजिस कॉन्फरेंस का आयोजन किया है जिसका विशे है ग्लोबल चैलेंजेज टू केमिनल हार्मनी एंड रोल आफ इंडिया। विशंकर जी, बाबा रामदेव जी, अहिंसा विश्व भारती के संस्ताबक आचारी लोकेश मुनी जी, गद्धी नशीन दरगा अजमेर शरीप के हाजी सेद शलमान शिस्त्री जी, जीवन रिद्या मिशन के प्रलाद वावन और पैज जी, मुंबई के आर्च बिशप का स्वामी जी शिर्कत करेंगे और अपने विचार व्यक्त करेंगे. यह कारेकराम जैसे मने आप पहले भी शायद बताया है कि 24 अक्टोबर 2021 को सुबह 10 बजे नागपूर के सूरेजबट सभागरह में आउजित किया गया है. नहीं, अभी हमने आमंत्र भेज रहे हैं अभी उनको, अभी उसको इस समय पर कुछ भी कहना ठीक नहीं है. हम उनको आमंत्र करने जा रहे हैं. इस कारकरम में चीफ गेस जो है, वो हमारे लोगपुरिय केंद्रिय मंत्री शी नितिन जी गड़करी है और इस अवसर पर प्र को चीदाया चंकर जी तिवारी उपस्टी परेंट.